हेलो फ्रेंड्स पुड्स प्राइम आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ताजे नारियल की गुजिया यानि करंची तो चलिए शुरू करते हैं ताजे नारियल की गुजिया बनाने के लिए क्या चीजी चाहिए देखते हैं तीन कप मैदा, दो कप ग्राटेड ताजा नारियल सूजी, एक कप गुड, इलाइची पाउडर, बेकिंग पाउडर, नमक और घी तो चलिए बनाते हैं गुजिया सबसे पहले हम गुजियों का आठा तयार करेंगे बाउल में डालेंगे तीन कप मैदा तीन कप मैदे के लिए हम डालेंगे तीन चम्मा सूजी इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक एक छोटा चम्माच बेकिंग पाउडर सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसके अंदर हम डालेंगे गरम तेल इसे अच्छे से मिस करेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल का सकता ता तैयार करेंगे अब इसके अंदर हम लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा तेल फिर से इस अच्छे से मिक्स करेंगे तो इस तरह से हमारा आटा तैयार हो चुका है हम इसे सैट पर रखेंगे अब हम स्टफिंग बनाएंगे पैन में डालेंगे दो चम्मज घी गी के अंदर डालेंगे ग्राटेर ताजा नारियल नारियल आप जितना लेंगे उसका आधाम गुर्ड इस्तमाल करेंगे अब यह है एक कप गुर्ड इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक नमक से एक बहुते अच्छा टेस्ट आ जाता है सारी चीजों को लो फ्लेम पे अच्छे से मिक्स करेंगे गुर्ड को अच्छे से मेंट होने देंगे देखिए हमारा स्टफिंग अच्छे से तयार हो चुका है इसे इस तरह से गाड़ा होना चाहिए लास्ट में इसके अंदर हम डालेंगे इलाची पाउडर सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे तो इस तरह से हमारा स्टफिंग तयार है इसे हम थंडा करने के लिए सैट पर रखेंगे हमारे स्टफिंग भी तयार हो चुका है अब हम आटा देखेंगे तो इस तरह से हमारा आटा भी अच्छे से फूल चुका है फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम गुजया बनाना स्टार्ट करेंगे देखें आटे काम इस तरह से छोटा सा गोला लेंगे इसे इस तरह से प्रेस करेंगे अब इसके उपर मैदा लगा कर इसकी छोटी पूरी बनाएंगे याद रखें कि पूरी ज्यादा पतली नहीं होनी चाहिए देखें इस तरह से पूरी तयार है अब इसके अंदेरा स्टफिंग भनेंगे जिसे हमने बनाया था नारियल का स्टफिंग अब पूरी के शार और हम दूद लगाएंगे ताकि इस पूरी अच्छे से चिपग जाए इसे इस तरह से फ्रेस करते जाएंगे अब इसे हम कट करेंगे अच्छे से इसे हम गुजियों का शेप देंगे तो इस तरह से हमने पहले गुजिया बना दी है इसी तरह से हम सारी गुजिया बनाएंगे तो इस तरह से हमने सारी गुजियों को तयार कर लिया है अब इसे डिफ्राइ करेंगे तेल को आपने पहले से गरम कर लिया है देखे तेल गरम हो चुका है मिडियम फ्लेम पे गुजियों को अच्छे से लाइट गॉल्डन राण होने तक डिफ्राय करेंगे गुजियों पर इस तरह से तेल डाते जाएए एक साइट हो जाने के बाद दूसरी साइट से गुजियों को अच्छे से डिफ्राय करेंगे तो देखें गुजिया अच्छे से डिफ्राय हो चुकी है अभी से हम निकालेंगे इसी तरह से हम सारे गुजिया बनाएंगे तो इस तरह से हमने सारे गुज्या तयार कर ली है यह बहुत ही टेस्टी है और खस्ता है अगर आपको रेसिपी पसंद आये तो ज़रू ट्राइ करें अगर आपको रेसिपी अच्छे लगी तो ज़रू लाइक कीजिए अगर आपके कोई सवास सुजा हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिए चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिए नेक्स टाइम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ धन्यबाद करे लाइम झाले करना मत भूलिए युझे करें तो ज़रू झाले करें अगरू आपके का लाइम मिलेंगे पैस करें रेसिपी के साथे युझे